कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के प्रयासों से होई विपक्ष की बैठक में कुल 15 पार्धी शामिन हुई बैठक में पूर्व प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग, कॉंग्रेस नीता राहुल गांधी, राकामपर प्रमुख, शरत पवार, सीपियाई नेता, सीता रां येचरी, जार्खंड के मुख्य मंत्री हेमंत सोरेन समय तक कई अन्य नेता शामिल हुए ममताब एनरजी ने पिछले हफ्ते स्ट्रेट यूनियन की स्ट्राइक के दौरान बामदलों और त्रन्मूल कॉंग्रेस के कारेकरताओं के बीच हुई जड़पों की वज़ह से घोश्टा की थी कि वहर विपक्षी बैठक में शामिल नहीं होंगी उन्होंने कहा था मैंने ही विपक्ष को बैठक का विचार दिया राज में जो हुआ इसकी वज़ह से मेरे लिए अब बैठक में शामिल होना संभव नहीं है मायवती ने भी हाल ही में राजिस्थान में कोटा के एक अस्पताल में बच्चों की मौत के आकड़ों को लेकर सोनिया गांधी और प्रेंका वाजरा पर हमला किया था उन्होंने कहा था कि अगर कॉंग्रिस महासचिव बच्चों को खोने वाली माताओं से मिलने के लिए कोटा नहीं जाएंगी तो उत्तर प्रदेश में पीडिक परिवारों के साथ उनकी मुलाकात को राजनेतिक हिट और ड्रामा ही माना जाएगा शिव सेना और आम आदमी पार्टी ने कहा कि उसे दिल्ली में कॉंग्रिस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी द्वारा बुलाई गई विपक्ष की बैठक की जानकारी नहीं थी सोनिया ने सीए को विभाजनकारी कानून बताया था और सभी के मन में सुरक्षा का भाव पैदा होगा इसके थोड़ी देर बाद ही दोनों शेरों के नए पुलिस कमिशनर का एलान भी कर दिया गया सुजीत पांडे को लखनव तो आलोख सिंग को नोईडा का पहला पुलिस कमिशनर बनाया गया है पुलिस आयुक्त की परणाली यहां पर भी लागो की जानी चाहिए पुलिस एक्ट के अंतरगत भी दस लाग से उपर की आवादी के नगरी चेत्रों में पुलिस आयुक्त परणाली लागो होनी चाहिए लेकिन दाजने तीक इच्छा सक्ति का भाओ और प्रदेश के अंदर सुरक्षा एवं कानून दिवस्ता की बहतर रिस्तिती के लिए कदम उठाने की जो एक इच्छा सक्ति दिखनी चाहिए थी कहीं न कहीं उसको नजरन्दाज किये जाने का प्रणाम था कि इतने वर्सों तक ये कारे नहीं हो पाया आज मुझे बताते हुए प्रसंता है कि अतरप्रदेश सरकार ने उतरप्रदेश के इन दो महत्तुकूर चेत्रों में पुलिस आयुक्त परणाली को अपनी स्विकर्टी दी है मुझे प्रदेश में भी पुलिस कमिशनर सिस्टम लागू करने के लिए मुख्मंति कमलनात प्रयास कर रहे हैं लेकिन आई एस अफसरों के दवाग के चलते वे अब तक ऐसा नहीं कर पाए हैं योगी सरकार के इस फैसले पर बस्पा सुप्रीमो मायावती ने हमला बुला है मायावती ने ट्विट करके कहा है कि उत्तर प्रदेश में केवल कुछ जगा पुलिस विवस्था बदलने से नहीं बलकि आपराधिक तत्वों के विरुद दलगत राई नीती से उपर उठकर सक्त कानूनी कारवाई करने से ही प्रदेश की बदहाल कानून वरुस्था में सही सुधार आ सकता है जिसकी तरफ सरकार को जरूर ध्यान देना चाहिए नी शराब दीती को लेकर पूर्व मुखमंतरी शिवराई सिंग चौहन ने सीम कमलनाथ पर निशाना साते हुए कहा कि परदेश का किसान परिशान है किसानों का करजा माफ नहीं हो रहा है और सरकार शराब की दुकाने खोलने में लगी है शिवराई ने कहा कि क्या सरकार परदेश के युवा और जनता को शराब के नशे में डुबू देना चाहती है परदेश को तबाव बरबाद किया रहा है परदेश की सरकार को शराब माफिया चला रहे है शिर्वाई ने कहा कि सीम कमलनास से जब इस विशय पर आगरे किया गया कि पुरदेश को शराफ से तबा ना किया जाए तो वो कुतर्क देते हैं और कहते हैं इससे अवेश शराफ बंद होगी और इसमें जनता तो तबा होगी मौटा लेंदेन भी हो रहा है यह बरवादी मदवदेश के नहीं होने देंगे चाहिए कितना भी लड़ना पड़े मैंने मुक्ष मंतरी जी को दो चिट्टियां लखी और आगरे किया है वो कुतर्क देते हैं मैंने आगरे किया कि नहीं आप इस फैसले को बापस लीजिए अब वो कहते हैं कि जहादा दुकान खुलेगी तो अबैद बंद हो जाएगी तो मिनका घर पे बिजवाना शुरू कर दो तो फिर पूरी बंद हो जाएगी कि कोई तर्क होता है किया क्या कर रहा है आपकारी अम्ला गाय के लिए बैठाएए ये कोई नहीं रोकता वैद सराब की विक्री शिवराईद ने कहा कि सरकार ना तो खन्यादान दाशी दे रही है ना ही बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता दिया जा रहा है किसान इस सरकार से परशान हो चुका है सरकार को नशामुक्त परदेश बनाना चाहिए लेकिन सरकार परदेश को शराब में डूबो कर मार देना चाहती है आखरी ये सरकार चाहती क्या है शराब ठेकेदारों को अब्दुकाने क्यों खुलने दी जा रही है इसकी जरूरत क्या है इसमें पैसे का लंबा लेन दिन किया जा रहा है राजनेतिक कारणों से मध्यप्रदेश की कमलना सरकार C.A. की मुखालफत कर रही है ऐसे में सरकारी अधिकारी भी अपनी मर्यादों को फूल रही है बार्दी जंता पाड़ी के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंग ने मनला की कलेक्टर जदीश जटिया के खिलाब कारवाई की मांग की है मनला कलेक्टर ने C.A. के विरोध में फेस्बुक पर टिपड़ी की थी राकेश सिंग ने कहा मध्यप्रदेश में आरा जक्ता का माहौल है कोई कलेक्टर जैसे पत पर बैट कर और इस तरह की बाद फेस्बुक पर पोस्ट के माध्यम से डाले उसका मतलब क्या है कि कमनलाज जी अपने राजनितिक विजन को पूरा करने के लिए क्या प्रशासने कदिकारियें को अपयोग कर रहे हैं और इस तरह से करेंगे जो कानूर मन चुका हो जो राजबत्र में प्रकाशित हो चुका हो कोई कलेक्टर उसके खिलाफ कैसे जाकर बूल सकता है लिकिन दुर्भाग यह मध्यप्रुदेश में सब संभव है कलेक्टर के सीए के विरोध में फेस्बुक पर टिपड़ी के बाद जब विवाद की स्कति बनी तो कलेक्टर ने अपने शोशल मीडिया अकाउंट को ही बंद कर दिया है ऐसे में सवाल हुता है कि संसत के पास कानून के बारे में किसी कलेक्टर को सारजनिक टिपड़ी करने का धिकार है हनीट्रैप की मास्टर माइड शुईता विजजयन और उसके ग्यांग को लेकर कई खुलासे हो चुके हैं उसके इस धंदे में नेता अफसर व्यफसाई और पत्रकार सब लिप्ट पाए गए हैं ऐसा लगता है अपने बारे में प्रकाशित और प्रसारित हो रहे समाचारों से श्वेता परेशान है और मीडिया को बहुत कुछ बताना चाहती है मीडिया से बात्चीत करते हुए श्वेता ने कहा कि इस पूरे मामले पर वे जेल से बाहर आने के बाद अपनी बेगुना ही साबिद करेगी श्वेता ने हनी ट्रैप मामले में अब तक हुई मीडिया कवरेश पर नाराज़ की जाहिर की है और कहा है कि मुझे ज्यादा बात नहीं करनी है लेकिन उसने ये जरूर कहा मुझे छूट जाने दीजिया आपको सब बता दूगी श्वेता को इंडॉर जेल से जेल वाहन में ही लाया क्या श्वेता विजजजैन भोपाल के मिनाल रेसिडेंसी में रहती थी उसने सोनागरी स्थेत आई सी आई सी आई बैंक के लोकर में नगती और दस्तवेज रखे थे हनी ट्रेप मामले की जाँच के लिए गठित एसाई टी ने इस लोकर से 43 लाख रुपे की राशी और लें देल के दस्तवेज जब किये थे आईकर विभाग दोरा जानकारी मांगे जाने पर साई टी ने इस पूरी जाँच के दोरान मिली नगत की टीटेल आईकर विभाग को सौप दी थी इसी आधार पर पेछले हफते श्वेता विजज जैंग को पूश्टाश के लिए समन भेजा गया था आईकर विभाग के ज्वेंट कमिशनर वेदांत कवर ने श्वेता से पूश्टाश की कॉंग्रेस नीता जोतरेजिस सिंधिया सीवा दिल के राष्टी विशारत प्रिशेक्शन सीवर में भाग लेने के लिए भोपाल आए उनका स्वागत करने के लिए राष्ट परकार के तीन मंतरी तुलसी सिलावट, गोविन सिंग राष्पूत और प्रद्वन सिंग तोमर पहुंचे सिंधिया ने कहा कि वे अपने 18 साल के राजनितिक जीवन में कभी भी कुर्सी की दौड में नहीं रहे वे ना तो रास्वा में जाने की दौड में हैं और ना ही मद्दप्रदेश कॉंग्रिस अध्यक्ष बनने के लिए कोशिश कर रहे हैं मैं सिवाभाव के आधार पर चला हूँ और ये मेरे आचरण ने आपको पिछले 18 साल में दिखाया था जाए पिछली दसंबर का आचरण हो या आज का भी आचरण जवलपुर में भाजपा देख्षबक केंद्री ग्रहमंत्री अमिश्या द्वारा कॉंग्रिस पर दंगे कराने के आरूप पर सिंधिया ने पलेटवार किया उन्होंने का कि भाजपा अभिवक्ति को दबाती है सिंधिया ने कहा कि कानून लाने के पहले उन्हें उसके लिए भहुमत लेना था वीर सावरकर को लेकर जब सिंधिया से सवाल किया गया तो वे उसे टाल गए उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने देश की आजादी में पसीने की एक बून तक नहीं भाई, वे कॉंग्रेस को प्राण पत्र देंगे C.A. और C.A.B. के समर्धन में भारती जंता पाटी ने सिंग रॉली में तिरंगा यात्रा निकाली सब्जीमंधी कलेक्टरिट के पास से 3 किलोमीटर लंबी रैली में बड़ी संख्या में लोगों ने भाग लिया तिरंगा यात्रा में सीधी सिंग रॉली सांसादरीटी पाठक जिले के तीनों विधायक राम दल्लु वैश शुभाश वर्बा अमर सिंग शामिल हुए तिरंगा यात्रा के रूप में हजारों लोग रेली में शामिल हुए जब शेहर में तिरंगा यात्रा निकल रही थी तो लोगों का कहना था कि ऐसी यात्रा हमने पहरी बार देखिये है सांसा धृति पाठक ने कहा कि ये केंद्र का विशह है मुख्यबंतरी ने जो कहा है बेगलत है उन्हें कहा प्रदेश सरकार लोगों को बरगला रही है इन लोगों से चंता को सतर कर रहना चाहिए इस हित में लिया गया जोने उनके अधिकार में नहीं है सबसे पहले में बता देना चाहिए अधिन के लिए इसलिए जो विसाल जन्समुग मुडा है ये आपके सवाल का उतर है तक परिवार और एक एक जन्समुग यहां पर इस रैली में सामील हुए है यह सब एक जुट है चरंगा यातरा के दोरान पुलिस प्रशाशन की विवस्था सक्त रही भार्टे जंथा पाठी के जिला अध्यक्ष विरेंद्र गोयल ने कहा कि सी ये देश के लिए अनिवार है ये प्रदेश में भी लागू होना चाहिए सी ये के समर्था में जागरुक रिवा नगर परिशत के वैनर तले एक समर्थन जागरुकता रैली निकाली गई इस रैली की खास बात रही कि इस रैली में जहां कई धार्विक और समाजिक संगठनों और भाजपा के सदस्यों निस संक्त रूप से भागिदारी निभाई वहीं हजारों लोग खुद होका रैली में शामिल हुए रैली में वैनर को न देखते हुए लोग सिर्फ नागरिक्ता बिल के समर्थन में हिस्सा लेने के लिए प्रमुख रूप से शामिल हुए स्वरस्वती शीशु मंदिर जेल मार्ग से यह रैली निकली रैली अस्पतार चौक सिर्मौर चौक से होते हुए कॉलेच चौराहे पर इस विराट रैली का समापन हुआ यह जो पाकिस्तान बंगला देश और अफगानिस्तान से में जो लोग प्रताडित हो रहे थे और हमारे देश में अपना देश मान के आए हुए थे उनको नागरिक्ता नहीं मिल पा रही थी मोदी जी की सरकार ने उनको नागरिक्ता देने के लिए जो कानून बनाया है उसको लेके जो भर्म फैलाने का काम देश विरोधी ताक्तों ने किया है उसके विरोध में और नागरिक्ता संचोधन कानून के समर्थन में आज रीवा की जंता सड़कों पर उतरी है और अपन समर्थन मोदी जी को औरे अमिस्ट जी को देने का कामց किया है। दरने की जरुवत नहीं है और ना किसी के बहकावे में आने की जरुवत है यह कानून लाग्रिक्ता देने के लिए है ना की किसी की नाग्रिक्ता छीणने के लिए नागरिक्ता संशुधन कानून को लेकर चतरपुर के नौगाउं में बीजेपी ने प्रभुद्ध जन संगोष्टी सभा का आयोजन किया इस मौके पर सांसथ विरेंद्रे खटीक ने कहा कि नागरिक संशुधन कानून को जो राज लागू नहीं करेंगे वे देश के संविधान को चुनाती देंगे और संविधान का अपमान करेंगे खटीक ने कहा कि संविधान में एक संग्य धाचा है जिस पे केंद्र सरकार जो कानून बनाती है वे कानून राज्यों को लागू करना ही पड़ेगा क्योंकि देश की जन्मत में संविधान के प्रती विश्वास है और जो राजे इस कानुन को लागू करने से मरा कर रही है बहर लोगों को गुम्रहा कर रहे है संविधान में जो है ना केंदर सरकार और Rाजे सरकारों की एक संग्री धाचे में वस्ता बनी हुई है और कानून बनाने का काम संभीधान बनाने का काम संभीधान में शंसुदन करने का काम वो केंदर शरकार के द्वारा किया जाता है राजिय सरकारों के दोरा बिरोधी दल्वाइट जहां पर सरकारे हैं उन बिरोधी दल्वाइट के दोरा इस तरह की बात करना कि मैं एपते राज़मे कानून को लागू नहीं करेंगे ये सम्भीदान को चुनोती देना है, सम्भीदान का अपमान है और इस देश के अपमान को यहाँ का जनता जो है ना सम्भीदान के प्रती बहुज़ विश्वाश उसरदा का भाव रखती है इस विद्वाश के बाव को इस देश का जनhen मत कभी श выпускार नहीं करेगा रात के अंदेरे में किसी बदमाश ने पंडाल में सो रहे तकरीबन सौ अतिती विद्वानों को जलाने के लिए पंडाल में आग लगा दी लेकिन अशानक अतिती विद्वानों के जाग जाने से एक बहुती बड़ा हासा तर गया इस मामले में अतिती विद्वानों की शिकायत पर पुलिस ने फाई अर्दश कर लिये वहीं देता प्रतिपक्ष गोपाल भारगाव ने गटना की निंदा करते हुए मुखमती कमनास से उच्छ तरी जांच की मांगी है उन्होंने कहा कि अतिती विद्वानों की आवाज को दवाने की कोशिश की जा लिये इस मामले पर अप सरकार विपक्ष के निशाने पर है अतिती विद्वानों और अतिती सिक्षकों की आवाज को दवाने का काम किया उनके देड़ महीने के प्रदर्शन के बाद भी धरने के बाद भी कॉंग्रेस की सरकार को जू नहीं रहेंगी और वो कोई नई बात नहीं कर रहे हैं कॉंग्रेस की सरकार ने जो वादा किया था जो वचन पत्र में कहा था कि नेमित किया जाएगा अतिति विजवान और अतिति सिक्षकों को वो अपनी उसी बात को बनाने की कोशिश कर रहे पर कॉंग्रेस की सरकार की कानों में जू नहीं रहे अभी तक सरकार उनकी आवाज को दुआना चाहती थी और कल उनको जिन्दा जलाने की कोशिश की गई परवता अलोकतांत्रिक हैं इससे जादा शर्मनाग बाद किसी सरकार के लिए नहीं हो सकती कि यदि एक वर्ग जिसके हातों में समाज की के निर्मान की जिम्मेदारी है वो सिक्षक जो सिक्षा को धर्म के रूप में परचार और परसार में लगें हैं उनके साथ इस तरह का वहर किया जाता है प्रदेश में हाहाकार मचा हुआ है और इकल की घटना जिसमें पैट्रोल डालकर अतीती विद्वान और अतीती सिक्षकों को जलाने की कोशिश की गई इसकी उच्छ तरी जाच होनी चाहिए मद्द प्रदेश के अतीती विद्वान 35 जिनों से अपने नियमेती करन की मांग को लेकर भूपाल में धरना दे रहे हैं रवी वार देराद धरना इस्तल पर लगे उनके पंडाल में अग्यात लोगों ने आग लगा दी बताये जा रहा है कि आग केरोसिन डालकर लगाए गई इससे आग तेजी से भड़की और देखते देखते पंडाल का एक हिस्ता पूरी तरह से चल गया जब आग लगी तो पंडाल के भीतर सौछ से जाज आती थी विद्वान सो रहे थे केरोसिन की गंद और आग के दून से अती थी विद्वानों के ने खुल गई इसके बाद पंडाल के अंदर अफरर रफरी मच गई दूसरे पंडाल के लोग भी शोड शराबा सुनकर आ गए विद्वानों ने समय रहते इसे देख लिया और सब ने मशक्कत कर आग पर काबू पा लिया अगर आग बे काबू होती तो बहुत बड़ा हास्ता हो सकता था आज रात में धाई वज़े के लगवग अथित्युद्वान जब फो रहते तो यहां पर किफी ने चारों तरफ पर्दों पर पेट्रॉल डाली जिसके अथित्युद्वानों को नामों निफानी मिट जाए अथित्युद्वान किसी लाइक ही नहीं रहे अभी तक तो चलो बाहरी किया था अब तो अथित्युद्वानों को मारने की प्लानिंग हो रही है क्या हो रहा है यह पता नहीं अफमाजिक तत्वाय है जो उन्होंने पेट्रॉल डाल के चारों तरफ यहां पर पूरे किसी को देखा आप लोगोंने भागते हुए पंडाल में फिट्रॉल चलका के आया है इक जी आग लगा गये लेकिन हमारे कुछ साथी जग रही थी इसलिए आपको तुरंद बुजाया गया लेकिन जो भी आग लगाते हुए भाग गये यह बहुत बड़े एक आंदोलन को साजानी पार्क में अभी रात में दो बजे पता नहीं तीन-चार लोग आये आना मुह बांदे हुए थे पूरे पंडाल में चारों और पेट्रोल डाल दी और जब आग भगवने के लगी तो हम लोग उसके भाग गए इसमें हमारे 500 महिलाएं हैं चोटे-चोटे बच्चे हैं हजारों पुरूज पंदर से लोग हम लोग साजानी पार्क में डेटे हुए यह पता नहीं किसकी साजी से हम लोगो जिंदा मान निकोजिस गई है हम लोग बहुत परिशान है अशासर प्रसां तदका इसमें करवाई करें टीकमगड़ SP अनुराग सजानिया और कलेक्टर हर्शिका सिंग ने हरी जंडी दिखा कर पुलिस बाइक रैली को आरम किया जिसमें पुलिस के तमाम आला अफसरों के साथ पुलिस कर्मी हेलमेट पहन कर टीकमगड़ की सड़कों से गुजरे तीकमगड़ SP ने बताया कि ज जो आखने हैं काफी कम हो जाएंगे हेलमेट लगाने से बाइक ट्राइवर करते समय एक कागरता बनी रहती है और इसी लिए बाइक रैली का आयोजन किया गया है 11 जनरी 2020 से 31 सड़क सुरक्ष सब्का आराम हुआ है उसमें हम कई सारे कारेकरम करा रहे हैं जिसे जन जागरुकता अभियान के रूट में एक प्रोजेक्शन हो और टीकमगड़ की जनता के बीच में ट्राफिक नियमों को पालन करने के लिए एक जागरुकता जागे सिंगरॉली के चतरंगी ठाना से एक कल्यूगी बहु की दास्तान सामने आई है धानी गाउन निवासी एक बहु ने प्रेमी के साथ मिलकर अपनी ब्रद सास की कुलहाडी से काट कर हत्या कर दी और फिर लाश को नजदी के कुए में फैक कर चतरंगी ठाने में रिपोर्ट दर्ज कराने पहुच गई उसने रिपोर्ट दर्ज कराए कि आरोपी सुशील पाठक उसके घर में आकर उससे जोर दबरदस्ती करने लगा इस दोरान वे सब उसकी सास ने देख लिया तो गुसे में आकर शुशील ने उसकी सास की कुलहाडी मारकर हत्या कर दी और कुए में लाश फैक दी पुलिस को कहारी में कई पैंच नजर आए और उसने बहुत ही गंभीरता से इस मामले की परताल की तो इस मामले में बहु खुद आरोपी नजर आई हमने कुलाडी भी जबत की है वेसल की रिपोर्ट आजाएगी तो हम असपस्ट पता पांगे कि वही कुलाडी से हित्या हुए कि ने अभी तक जो पूश्टाज में बता चलाएगी कि वही कुलाडी से प्रियोग किया गया है अभी दो आरोपी इस में प्रतंति रिष्किया हमें पता चले हैं एक तो वह महिला है जो उसकी पतव है बहु है और दूसरा वो जो यूबक है जो उसके साथ इसका संबन्ध था बहु की सूचना पर मौके पर पोलिस ने पहुच कर पंच नामा करवाया और हर बिंदू पर चांच की पूश्टाश के दौरान पोलिस को मृतक की बहु पर शक हुआ पोलिस जब उसके साथ कड़ाई से पेश आए तो बहु ने सारा सच बया कर दिया उसने बताया कि वे अपने प्रेमी के साथ थी तब ही उसकी सास ने देख लिया सबुद मिटाने के लिए दोनों ने मिलकर कुलहाडी से काटकर सास की हत्या कर दिया और कुलहाडी को फेट दिया था शतरपुर में पॉलिस ने एक नई पहल की है शहर में हो रहे पॉलतिन के उपियोगों को रोकने के लिए डॉक्टर द्वारा जंजगरन अभ्यान चलाया जाएगा और उससे होने वाले नुकसान को लोगों को बताया जाएगा इसके साथ ही साथ यह संगठन पौधे लगा कर परयावरन को बचाने के दिशा में काम करेगा इस संगठन ने बिना सरकारी मदद से यह अभ्यान को चलाने की बात कही है संगठन के कारयाले का उद्गातन करने पौछे प्रदेश के वानिजकर मंत्री और जिले के प्रफारी मंत्री विजेंदर सि sinister ने इस संगठन की दारीफ की वहीं कलेक्टर ने भी अपने कारयाले में पौलेथिन को पूरी तरह से बैन करने की बात कही करीब दो तीन मेने पहले मेरे दिमाग में विचार आया कि पर्यावरन संबंदी कुछ काम हमारे समाज को हाथ में लेना चाहिए हमारे छोटे से नगर छदरपुर के लिए कलेक्ट साब से मेरी बात हुई दिनेश से मेरी भेंट हुई और हम लोगों नहीं यह तै किया एक शुरुआत करेंगे अपने चोटे से नगर में जो सिंगल कम से कम जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसका जो दुरूपी हो गया उसको रोकने की है और उसी तारितम में आज ये कारिक्रम किया गया है दुनिया में जहां ऐसी ताक्तें जो निरंतर चाए नदी हो चाए पहाड़ हो चाहे जंगल हो इनका दोहन करने में लगी है और जिससे परियावरण विगड़ रहा है दूसरी तरफ ऐसे भी लोग हैं जो अपना सारा काम छोड़कर अपना पैसा खर्च करके समास सिवा के छेतर में परियावरण को बचाने के लिए काम कर रहे हैं ऐसे ही सुरुआत आज छतरपूर में डाक्टर चौबे जी और उनके टीम के द्वारा की गई है मैं अपनी तरफ से बहुत-बहुत उनको बधाई देता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि नके बहुत छतरपूर में मदब प्रदेश में और देश में जो भी मेरी आवाज सुन रहे हैं सारे लोग इस बारे में चिंता भी करेंगे और इस दिसा में आगे काम भी करेंगे सिंगल यूज प्लास्टिक पर बैन भी मैंने लगा दिया है बट इन्फोर्सिबिलिटी की बात है हम लोग इन्फोर्स कर रहे हैं मैं काम से क्योंकि आपने मुझता चेड़ा है मैं स्वाच भारत का मिशन डिरेक्टर था मैं रोको टोको कैमपेंड शुरू किया था कि प्रिशर मॉडल तो अगर हम लोग आपस में रोकिंग कर आया है या वो यूज करा कि तो क्यों यूज थैला नहीं लेकर आ सकते हैं एक एक्जाम्पल के लिए आप सबजी लेने जा रहे हो तो अगर हम लोग खुद करेंगे तो वो मल्टिप्ला और प्लॉरिफरेट बहु पर दूत्रा हिस्सा सांकर्तिक संजया थी जिसमें सदस्साथियों वा उनके परिवार जनों ने बढ़ चड़कर हिस्सा लिया जहां वरिश सदस्सों को शौल पहना कर समानित किया गया बैंकर्स क्लब के सलाकार मंडल के सदस्स तथा प्रमुक समासेवी शाम संदर गोपल जाते हैं और हम सब लोग बहुत गीम्स थेल के काफी सारा एंजॉयमेंट रहता है लंच रहता है ब्रेकफास लेके लंच रहता है तो एक गेट टूगेधर हो जाता है बहुत अच्छा मैंने डांसिंग में पार्टिसबीट किया था मैंने तोलो डांस किया था लेंड़न अच्छा लाजरा है वार्शिक पारिवारे को सम्मेलन हो एक मेले जैसा ही होता है हमारा है किसमे परिवार के सबीस सब्सके बढ़ चरकर इससा लेते हैं इसमें कल्चिरल एक्टिविटीद होती है पहले हमने दस बजे आज सुबह शुरुआ थी तो हमने ग्राउन पर शुरुआ जो प्रोग्राम की ग्राउंड पर की वहां पर हमने आउड़ोर गेंस से वो खेले हमें तंबोला और रसी रसी कूल और मट्की फूल और चेर्रेंस लाइक देट वहां पर ब्रेक्फास्स किया उसके पास फिर हम थाड़े बारा बजे अंदर आये तो अंदर कि प्रोग्राम की ग्राथ हमात है ठेलो से मेलो तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजदीती से कूटनीती तक दखन न्यूज आपके हत्पों आप देख रहे हैं दखन न्यूज